हेलो फ्रेंस, सब्जियों के बिना कल्पना भी नहीं की जा सकती, सर्दियों के मौसम में तो हरी सब्जियों के बाहर आ जाती है, आधिकान सब्जिया सर्दियों के मौसम में सस्ती हो जाती है, लोग इस मौसम में सब्जिया भी घात जादा खाते हैं, लेकिन कुछ सब्जिय जिनका सेवन पड़ी सावधानी से करना होता है क्योंकि इन में हानिकार कीड़ी होडते हैं जिनने फिता कर्मी कहा जाता है ये कीड़ी इतने कहता होते हैं कि इनका लार्वा गरम पानी में जिंदा रह सकता है आंत में ये खून के मात्यम से दिमाग में भी पौस सकते हैं जो फूल गोबी या बंदगोबी, टी ओ आई की खबर में कहा गया है, कि कच्ची सब्जों में टैप पर्म हो सकता है, जो इनसान को सुग्रमित कर सकता है, फिता क्रमी के लिए सबसे मन पसंद सब्जी, फूल गोबी और बंदगोबी है, ये कीरे बहुत छोटे होते हैं, कुछ बंदगोबी के बहुत अंदर चुपे होते हैं, और अधिक तापमान पर भी जिंदा रह सकते हैं, सबसे बुरी बात यह है, कि ये कीडे खोन के मात्यम से दिमाग में भी पहुच सकते हैं, जिससे वहा लार्वा जमा हो जाता है, अगर ऐसा होता है, तो दिमाग सहे लीवर और मसल्स में खातक बिमारिया बनभ सकती है, बैंगन, बैंगन भी बहुत लोग प्रिय सकती है, बहुत से लोगों को बैंगन का भरता पसंद है, लेकिन बैंगन में भी टैप वर्म, यानि कीड़ाई होने का चौखिम रहता है, माना जाता है कि बैंगन में जो सिड्स भी बेमिसाल है सिम्ला मीच में भी टैफ वर्म होने का खत्रा है सिम्ला मीच के अंदर टैफ वर्म अमना अपना लावा छोड़ सकता है जो सीरे खून के मातिम से दिमाग में घुश सकता है इसलिए सिम्ला मीच को बहुत अच्छे से पकाना चाहिए अर्बी की पत्ते बहुत केबड़ बीच को निकालकर इसे पकाल चाहिए टैक्स फर ओछिंग प्लिस्लिक, शब्सक्राइब और शब्सक्राइब